गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम बात कर रहे हैं बीएससी पार्ट फर्स्ट की, जिसका जो बुक हमने स्टार्ट की थी वो थी कैलकुलस या कलन, और उसमें हमने जो टॉपिक पढ़ा था वो था polar coordinate system and relation between polar and Cartesian coordinate system. आज हम बात करते हैं angle between radius vector and tangent. तो किसी भी कर्व का पोलर फॉर्म जो है हमारी वो आर बराबर एफ थीटा, ये कोई कर्व दिया है हमें और ये हमारी इनिशियल लाइन है ओ। मान लेते हैं यहाँ पर कोई पॉइंट पी है, तो ओ पी बराबर आर और ये एंगल हमारा थीटा है। तो हमें इस पॉइंट पी पर जो हमारी tangent है और ये जो हमारा रेडियस वेक्टर है, तो रेडियस वेक्टर ओ पी को हमने आगे एक्सटेंड कर दिया एल तक, और एल तक एक्सटेंड करने के बाद हमारा जो ये एंगल है tangent और हमारी रेडियस वेक्टर, इनके बीच का जो एंगल है फाई, इस फाई का फॉर्मूला होता है tan phi equals to R d theta by d R. ये फॉर्मूला हमें याद रखना है। This is the angle between radius vector and tangent. Radius vector O से पी, जो हमारा पी पॉइंट है उसको ज्वाइन, ज्वाइन करने वाली जो लाइन होती है उसको हम बोलते हैं रेडियस वेक्टर या ध्रुवांतर रेखा। और ये जो पी पॉइंट पर tangent है, उस tangent और पोलर लाइन जो हमारी पोलर या रेडियस वेक्टर जो है हमारा, उसके मध्य में जो कोण है फाई, उस फाई को हम इस फॉर्मूले से ज्ञात करते हैं tan phi equal to R d theta by d R. इसको हम डेरिवेट डिराइव भी कर सकते हैं, बहुत सिंपल है, आप इसको बुक से देख लेना। अब हम बात करते हैं अगला टॉपिक हमारा, ये डायरेक्ट फॉर्मूला याद रखना है हमें। अगला फॉर्मूला है, अगला जो फॉर्मूला है वो है the angle between angle of intersection of two polar curves. दो ध्रुवीय वक्रों के मध्य में के मध्य कोण, the angle between two polar curves. मान लेते हैं ये हमारा एक पहला कर्व है r equals to F one theta, और दूसरा कर्व है हमारा ये r equals to F two theta. ये हमारा जो पोल है ओ और ये हमारी इनिशियल लाइन है। तो इनके मध्य का कोण निकालने का मतलब होता है इस पॉइंट जो हमारा इंटरसेक्शन पॉइंट है, उस इंटरसेक्शन पॉइंट पर हमने tangent ड्रॉ कर दी और इसके इंटरसेक्शन पॉइंट जो है हमारा इस पर tangent. तो दोनों tangent के बीच का जो एंगल है, मान लेते हैं फाई है, दोनों कर्व के बीच के एंगल का मतलब होता है दोनों पॉइंट, दोनों कर्व का जो इंटरसेक्शन पॉइंट है, मान लेते हैं P है, इस P point पर दोनों, क्योंकि ये इंटरसेक्शन पॉइंट है तो दोनों कर्व के ऊपर होगा, तो इस पॉइंट पर हमने tangent ड्रॉ करी पहले कर्व की और दूसरे कर्व की, दोनों जो कर्व हैं उन दोनों की tangent के बीच का जो एंगल होता है उसी को हम कहते हैं angle between two curves, two polar curves. तो इसका जो फॉर्मूला है वो है phi equals to phi one minus phi two. ये हमारा फाई वन है और ये हमारा फाई टू है, तो phi one minus phi two. और अगर हम यहाँ दोनों तरफ टेन फाई ले लें, टेन ले लें, तो tan phi one minus phi two. और we know that the formula of tan phi one, tan A minus tan B, it is tan phi one minus tan phi two upon one plus tan phi one into tan phi two. तो ये हमारा फॉर्मूला है एंगल बिटवीन टू कर्व्स का। और अगर हम इसे फाई इक्वल्स टू ऐसे भी लिख सकते हैं, tan inverse L one minus L two upon one plus L one L two, where L one equals to tan phi one and L two equals to tan phi two. Tan phi one और टेन फाइव टू निकालने का वही फॉर्मूला है जो हमने पहले अभी लिखा था, tan phi one equal to R d theta by d r और टेन फाइव टू के लिए भी R d theta by d r. अब हम इसके स्पेशल केस की बात करते हैं, पर्टिकुलर केस। तो दो पर्टिकुलर केसेस हैं। पहला पर्टिकुलर केस है, या एक ही पर्टिकुलर केस है, कंडीशन ऑफ ऑर्थोगोनलिटी।
मीन्स लांबिक होने का प्रतिबंध। लांबिक का मतलब होता है, ऑर्थोगोनल का मतलब है हमारे जो दोनों कर्व हैं इन दोनों के बीच का एंगल 90 डिग्री हो, मतलब यहाँ पर टेंजेंट और ये जो यहाँ पर टेंजेंट है दोनों के बीच का एंगल कितना हो, 90 डिग्री। तो दोनों के बीच का एंगल 90 डिग्री होने का मतलब है phi equals to 90, that implies tan 90 equals to tan phi one minus tan phi two, जो हमारा फॉर्मूला था, upon one plus tan phi one tan phi two. Tan phi equals to tan phi one minus tan phi two upon one plus tan phi one phi two, ये अभी हमने फॉर्मूला ड्राइव किया था। टेन नाइन्टी होता है infinite, means one upon zero equals to tan phi one minus tan phi two upon one plus tan phi one into tan phi two. Cross multiply करने पर हमारा रिजल्ट आ जाता है tan phi one into tan phi two equal to minus one. तो this is the condition of orthogonality. इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं L one L two equals to minus one. तो लांबिक होने का प्रतिबंध है, दो कर्व, दो पोलर कर्व्स अगर ऑर्थोगोनल हैं, लांबिक हैं, तो उसके लिए L one L two equals to minus one होना चाहिए। अगला टॉपिक है हमारा length of the polar tangent, normal, sub tangent and sub normals, अर्थात ध्रुवीय स्पर्शी, अभिलंब, अधस्पर्शी और अधोलंब की लंबाई। Length of the polar tangent, normal, sub tangent and sub normal. तो उससे पहले हम बात करते हैं ये polar tangent, normal, sub tangent, sub normal की डेफिनेशन क्या है। तो मान लेते हैं let r equals to F theta, r equal to F theta कोई दिया गया कर्व है, पोलर कर्व है, ये हमारा पोल है और ये हमारी इनिशियल लाइन है। मान लेते हैं इस पर कोई पॉइंट P है जिसके कोऑर्डिनेट आर थीटा है, पोलर कोऑर्डिनेट, क्योंकि पोलर कर्व है तो पोलर कोऑर्डिनेट हमने मान ली r theta. Polar coordinate r theta है, इसका मतलब हुआ OP equals to R होगा और दिस एंगल इज थीटा. अब हम बात करते हैं कि पोलर tangent की डेफिनेशन क्या है। तो इस P पॉइंट से हम एक tangent ड्रॉ करते हैं, ये P पर tangent हो गई। इसी प्रकार से P पर हम normal ड्रॉ करते हैं, ये हमारा normal हो गया। P पॉइंट पर tangent और P पॉइंट से normal, अर्थात P पॉइंट पर स्पर्श रेखा खींची और P पॉइंट पर ही हमने अभिलंब। अब इस O और P जो हमारी ध्रुवांतर रेखा है, रेडियस वेक्टर OP, OP पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं। Draw a perpendicular to OP from O. O से गुजरने वाला हमें फ्रॉम O, O से गुजरने वाला और OP के लंब एक हमने ये परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दिया। इस normal को आगे एक्सटेंड कर लेते हैं और यहाँ से इस tangent को भी आगे एक्सटेंड कर लेते हैं। ये हमारा T, ये T डैश और ये ON, इसी को T मान लेते हैं। हम्म, तो OT और O, P N, हमने एक O से परपेंडिकुलर ड्रॉप किया जो कि OP के परपेंडिकुलर, ये 90 डिग्री है। ये जो परपेंडिकुलर है वो normal को N पर इंटरसेक्ट करता है और इस tangent को T पॉइंट पर इंटरसेक्ट करता है। तो डेफिनेशन जो है हमारी PT, PT is called tangent. इस PT को हम कहते हैं tangent. OT is called sub-tangent. This PN is called normal and ON is called subnormal.
मीन्स जो हमारा ये जो कर्व था, सबसे पहले हमने इस कर्व पर एक पॉइंट लिया P, उस P point से हमने O को ज्वाइन कर दिया जो कि हमारी रेडियस वेक्टर है। उसके बाद P point पर हमने एक टेंजेंट ड्रॉ की, P point से एक normal ड्रॉ किया। उसके बाद इस OP पर O से गुजरने वाला एक लंब खींच दिया, परपेंडिकुलर ड्रॉ किया हमने, ड्रॉ किया फ्रॉम O to OP। तो ये हमारा एक परपेंडिकुलर है। ये जो परपेंडिकुलर है, ये जो लंब है, वो इस अभिलंब को N बिंदु पर काटता है और इस टेंजेंट को T बिंदु पर काटता है। अब हमारे पास चार लाइन, लाइन सेगमेंट है, रेखाखंड है। एक है PT, एक है OT, एक है PN और एक है ON। तो सबसे पहले ये PT जो है हमारा, इसको हम कहते हैं स्पर्श, ध्रुवीय स्पर्शी। ये हमारी कहलाती है ध्रुवीय स्पर्शी। ये जो OT है हमारा कहलाता है अधस्पर्शी, मीन्स सब टेंजेंट। ये है हमारा टेंजेंट, पोलर टेंजेंट जिसको कहते हैं। ये कहलाता है हमारा normal, या हिंदी में कहते हैं उसको अभिलंब। पी एन, पी एन है हमारा अभिलंब। O N, this is called sub normal या अधोस लंब। तो ये चार पार्ट जो है हमारे, इन चारों पार्टों को हम ये नाम देते हैं। पहला है पोलर टेंजेंट पीटी, दूसरा है पोलर सब टेंजेंट ओटी, फिर है पोलर normal या simply normal, it is PN, और लास्ट है हमारा O N, it is called sub normal. अब इन सबकी लेंथ की बात करते हैं, लंबाइयों की बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लेंथ ऑफ पोलर टेंजेंट, मतलब पीटी। पीटी कैसे ज्ञात करेंगे? तो पीटी को निकालने के लिए हम इन ट्रायंगल ओ पी टी, ये जो हमारा ट्रायंगल है ओ पी टी, ये ओ पी टी ट्रायंगल जो है हमारा वो क्या है, एक राइट एंगल ट्रायंगल है, समकोण त्रिभुज है। तो हमें पी टी ज्ञात करना है तो पी टी अपॉन ये एंगल हमारा फाई होगा। ये कौन सा एंगल है? ये ध्रुवांतर रेखा और स्पर्श रेखा के मध्य का कोण है, angle between radius vector and tangent. तो ये हम जानते हैं, अभी हमने बताया था ये फाई एंगल जो होता है वो ध्रुवांतर रेखा और स्पर्श रेखा के मध्य का कोण होता है। तो ये फाई है और ये थीटा है। जब फाई के सामने यहाँ पर ये परपेंडिकुलर 90 के सामने ये हो गया हाइपोटेनस या कर्ण और बचा वो आधार। तो P T upon O P equals to, तो ट्रिग्नोमेट्री से हम देखते हैं फाई के सामने ये तो हमारा है, ये फाई है, फाई के सामने है लंब और 90 के सामने ये कर्ण, ये है आधार। तो OP upon P T means कर्ण बटा आधार, तो कर्ण बटा आधार होता है हमारा सेक फाई। तो ये हो गया हमारा P T equals to O P sec phi और ओ पी बराबर है हमारा आर, तो ये होता है आर सेक फाई। तो ये हमारा पहला फॉर्मूला है आर सेक फाई। अगर हम इसको चेंज करते हैं नॉन रिजल्ट में तो हम जानते हैं we know that tan phi equals to R d theta by d R. ये भी हमने स्टैंडर्ड फॉर्मूला लिखा था, the angle between tangent and radius vector. So this is tan phi equals to r d theta by d r. और सेक थीटा को हम क्या ले सकते हैं, therefore P T equals to r sec phi. Sec phi को हम ले सकते हैं one plus tan square phi. तो ये फॉर्मूला हो गया हमारा आर अंडर रूट ऑफ, यहाँ से इसकी वैल्यू रख देते हैं तो one plus r square d theta by d r whole square. तो ये हमारा फॉर्मूला है पोलर टेंजेंट का। अब हम बात करते हैं लेंथ ऑफ normal. तो ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला नंबर वन। फिर है length of normal. Length of normal, normal की डेफिनेशन, normal अभी हमने बताया था पी एन को बोलते हैं हम normal. तो पी एन आपको ज्ञात करना है, पी एन अपॉन, तो पी एन के लिए हम ट्रायंगल लेते हैं, in triangle O P N O P N एक राइट एंगल ट्राइंगल है तो P N upon P N upon ये हमारा है पी एन और ये है हमारा O P P N upon O P equals to अगर ये एंगल हमारा फाई है तो ये एंगल क्या होगा? 90 माइनस फाई क्योंकि टेंजेंट और जो normal होती है वो दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। तो ये फाई है तो ये 90 माइनस फाई ये है हमारा 90 माइनस फाई और ये 90 तो ये हमारा फाई हो गया। वापिस देखते हैं, ये 90 है, ये 90 माइनस फाई है और ये हमारा फाई है, तो ये थीटा है। फाई के सामने ये तो हमारा है परपेंडिकुलर, 90 के सामने ही हमारा हाइपोटेनस। सो हमें निकालना है P N upon O P, तो पी एन है हमारा हाइपोटेनस और ओ पी है हमारा फाई के सामने परपेंडिकुलर, तो हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर ये हो जाएगा हमारा कोसेक फाई। तो पी एन इक्वल्स टू हो गया आर कोसेक फाई और are as it is, cosec को हम लिख सकते हैं under one plus cot square phi, तो R under one plus cot, तो टेन का ऑपोजिट होता है तो ये हो जाएगा one upon R D R by D theta का होल स्क्वायर। तो ये हमारा पी एन का फॉर्मूला है। इसी प्रकार से हम ओ एन और ओ टी भी याद कर सकते हैं। ओ टी और ओ एन के जो फॉर्मूले हैं, ओ टी बराबर हमें ओ टी निकालना है तो ओ टी इस ट्रायंगल से O T P, so O T upon sub tangent, sub tangent की बात करते हैं तो O T upon O P equals to O T, ये हमारा है परपेंडिकुलर बाय, ये परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस, तो ये हो गया साइन फाई।
साइन नहीं, O T upon O P, तो ये थीटा फाई के सामने ये लंब और ये आधार, लंब बटा आधार, तो perpendicular by hypotenuse, base, it is tan phi. तो ओ टी इक्वल्स टू हो गया आर टेन फाई, और टेन फाई का मान जो था वो था हमारा R as it is R D theta by D R, तो ये है हमारा R square D theta by D R. तो ये है हमारा second formula, O T equals to R square D theta by D R. तो सब normal का जो फॉर्मूला है वो है O T equals to R square D theta by D R. ऐसे ही सब normal, सब normal के लिए हम बात करते हैं ओ एन, तो O N upon O P, तो O N upon O P जो है हमारा वो है टेन नाइन्टी माइनस फाइव, या डायरेक्टली लिख सकते हैं हम कॉट फाइव, क्योंकि ये थीटा है, थीटा के सामने ये तो लंब है, मतलब फाइव के सामने ये परपेंडिकुलर और 90 के सामने ये हाइपोटेनस और ये बेस, तो base upon, base upon, perpendicular, तो it is tan cot phi. So O N equals to हो गया हमारा R cot phi, R as it is और कॉट फाई का है formula one upon R D R by D theta, so it is D R by D theta. तो ओ एन का जो फॉर्मूला है वो हमारा D R by D theta. तो इस प्रकार से ये चार फॉर्मूले हैं, इन चारों फॉर्मूलों को याद रखना है हमें। पहला फॉर्मूला था हमारा पोलर tangent का, दूसरा फॉर्मूला था हमारा पोलर normal का, तीसरा है पोलर sub-tangent और चौथा है पोलर सब normal का। कल हम इसके एग्जाम्पल्स की बात करेंगे। Thank you very much.